नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel job with PD में। दोस्तों, आज इस क्लास के माध्यम से हम अपने फर्स्ट चैप्टर की exercise 1.1 करेंगे। पिछली क्लास में हमने चैप्टर फर्स्ट का इंट्रोडक्शन पार्ट कर लिया है। अगर आपने वो क्लास नहीं देखी तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और एक कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से इंट्रोडक्शन पार्ट भी एक बार जरूर देख लेना। अगर आज की क्लास आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना। अगर आप चैनल पे पहली बार पधारे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। इसके अलावा दोस्तों साइंस की क्लास भी हम जल्द स्टार्ट कर देंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब है वो जरूर कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। क्वेश्चन फर्स्ट इस प्रकार दिया गया है, निम्नलिखित संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम का प्रयोग हमें करना है और इसके अंदर हमें तीन क्वेश्चन दिए गए हैं। तो दोस्तों यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम क्या होता है, इंट्रोडक्शन पार्ट में मैंने आपको बता दिया। एक बार मैं आपको और बता देता हूं, जो यूक्लिड विभाजन प्रमेय का है ना, उसका प्रयोग हम बार बार किसी क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए एक साथ करते हैं ना, तो क्या कहलाता है आपका यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम। ठीक है, तो आपका क्वेश्चन फर्स्ट दिया गया है 135 है और 225 है। इन दोनों का हमें क्या करना है, एचसीएफ यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखेंगे कि इन दोनों में से बड़ी संख्या कौन सी है। तो देखने से पता चल जाएगा कि 225 है ना, वो बड़ी है किससे, 135 से। तो यानी हमें क्या करेंगे, बड़ी संख्या के अंदर छोटी संख्या का भाग दे देंगे। ये काम है ना अब आपको रूप में करना है। ठीक है, 225 के अंदर हमें भाग किसका देना है, 135 का। तो भाग कितनी बार जाएगा, एक बार जाएगा। ये कितना आ गया आपका 135। ठीक है, 225 में से 135 घटाएंगे तो शेषफल कितना रहा, 90। तो दोस्तों इस विधि के अंदर हम क्या करते हैं कि जहां तक अपना भाग चला जाए, जैसे यहां तक, यहां पर भाग कितनी बार गए, एक बार गए 135। अब शेष कितना रह गया, 90, यानी आगे भाग नहीं जा रहा है। आगे भाग नहीं जाएगा ना तो ये भाजक है ना इस साइड ले आएंगे, यानी अब हम क्या करेंगे, इस भाजक के अंदर भाग देंगे। तो 90 का भाग है 135 में देंगे, ये भी कितनी बार जाएगा, एक बार। अब शेष यहाँ पे कितना है, 45। आगे भाग नहीं जाएगा तो क्या करेंगे, ये भाजक था ना वो इस साइड ले आएंगे। ठीक है, यानी अब इस भाजक के अंदर भाग देंगे। इस बार भाग है वो कितनी बार जाएगा, पूरा पूरा दो बार जाएगा। ये लीजिए आपका 90 और 90 में से 90 घटाएंगे तो कितना आ गया, शेषफल जीरो। तो हमें क्या करना है, शेषफल जीरो ही निकालना है। ठीक है, जहां पे भी शेषफल जीरो आता है ना तो वो भाजक होता है ना उस टाइम का, वही अपना क्या हो जाता है, एचसीएफ हो जाता है। यानी कि अब हमें पता चल गया है कि 135 और 225 का जो एचसीएफ होगा ना वो कितना होगा, 45 होगा। ये तो दोस्तों हमने अपने ट्रिक से कर लिया। अब इसको हमें क्या करना है, यूक्लिड विभाजन प्रमेय के रूप में हमें लिख के बताना है। तो हम किस प्रकार लिखेंगे, तो हमने पता चल गया कि 225 बड़ा है 135 से, तो यानी हम 225 के अंदर 135 का भाग देंगे। आगे हम क्या करेंगे, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम से, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम से। तो यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम के अंदर हम क्या करते हैं, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का उपयोग करते हैं, जो कि क्या होता है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, जहां पे आर क्या होता है, जीरो से बड़ा या जीरो के बराबर और बी से क्या होता है आपका छोटा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले जो आपका भाज्य था वो क्या था, 225, तो यानी ए बराबर क्या था यहाँ पे 225, वो हमने यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। फिर हमने भाग किसका दिया है, 135 का। कितनी बार भाग गए, यानी भागफल क्या है आपका एक है, प्लस आर शेष फल कितना बचा था दोस्तों, 90 बचा था। क्या 90 जीरो के बराबर है, क्या नहीं है। अगर 90 जीरो के, ये मतलब शेष फल जीरो नहीं मिला है तो हमें क्या हुआ कि भाग आगे और गया है, ठीक है। फिर क्या था आपका भाज्य क्या था 135, ठीक। भाग किसका दिया हमने, 90 का। कितनी बार भाग गया है, एक बार। क्या अब शेषफल जीरो मिला था, क्या हमें नहीं मिला था। शेषफल अपना कितना था, 45। शेषफल यहाँ पे जीरो के बराबर नहीं है ना, तो यानी भाग आगे और गया है। तो इस बार जो अपना भाज्य था वो कितना है, 90। भाग हमने किसका दिया, यानी भाज्य कितना है, 45। भाग कितनी बार गया दोस्तों, भाग गया है दो बार। अब शेषफल कितना मिला, जीरो मिला। जहाँ पे भी शेषफल जीरो के बराबर हो जाता है ना, तो जो भाजक था उस टाइम वो भी अपना क्या हो जाता है, एचसीएफ हो जाता है। यानी कि 225 और 135 का जो एचसीएफ है वो कितना हो जाएगा, 45 हो जाएगा। तो हम लिख सकते हैं अतः 135 व 225 का एचसीएफ है 45 होगा। ये क्या हो जाएगा दोस्तों, अपना फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। किस प्रकार किया मैंने आपको डिटेल में बता दिया। आगे ये दो क्वेश्चन और है, इनको हम सोल्व कर लेते हैं ताकि आपको और ये ज़्यादा अच्छी तरह से समझ में आ जाए, ठीक है। इन दोनों में से सबसे पहले हमें देखना है कि बड़ी और छोटी संख्या कौन सी है। तो देखने से पता चल रहा है कि अड़तीस हजार दो सौ बीस है ना, वो क्या है, एक सौ छियानवे से बड़ी है, यानी कि इसके अंदर हमें इसका भाग देना है, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करेंगे। इसके अंदर हम क्या करते हैं, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का उपयोग करते हैं, जहां पे आर क्या होता है, जीरो से बड़ा या जीरो के बराबर होता है और बी से छोटा होता है। अब हम क्या करेंगे, इसका रफ के अंदर एक बार भाग देके चेक कर लेंगे। हमें क्या करना है, अड़तीस हजार दो सौ बीस में भाग देना है एक सौ छियानवे का।
सबसे पहले ये दोस्तों 200 के लमसम है, ठीक है, यानी इसको दो से गुणा करेंगे तो 400 हो जाएगा, तो यानी संख्या बड़ी हो जाएगी, तो एक ही बार भाग जाएगा। भाग देना तो आपको आता है, एक बार भाग गया, इसमें से इसको घटा लेते हैं, बारह छः सत्रह में से नौ गया आठ और दो में से एक गया, यानी कि यहाँ पे कितना बच गया एक सौ छियासी। अब इसमें भाग नहीं जा रहा है तो यानी आगे और संख्या तो हमें और संख्या उतार लेनी है, ये हमने दो और उतार दिया। ये दोस्तों 200 के करीब है, ये 1800 है। अगर हम 200 को 9 से गुणा करते हैं ना तब कितना आता है, 1800 आता है, यानी कि 9 बार भाग और जाएगा। इसको अब 9 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 9 का गुणा 6 से चौपन, ठीक है, 5 आ गया। 9 का गुणा 9 से इक्यासी, पाँच छियासी का यहाँ पे 6 हो जाएगा, आगे कितना आ गया 8 है। 9 का गुणा 1 से यानी 9 और 8 है 17, तो ये कितना आ जाएगा दोस्तों एक सौ सत्रह सौ चौसठ यहाँ पे अपना आंसर आ गया। इसमें से घटाएंगे तो यानी एक इधर से कैरी हो गया तो 12 में से 8 4 गया तो ये कितना बचेगा 8 है, 5 में से 6 गया तो ये कितना बच गया यहाँ पे 9, और ये यहाँ पे एक ही साइड आ गया था यानी यहाँ पे भी 7, 7 में से 7 घटेगा तो 0 0, ठीक है, यानी यहाँ पे कितना बच गया अट्ठानवे। आगे एक संख्या और है वो कितनी है 0 है, तो यानी हमने वो उतार लिया, ठीक है, यानी कि एक सौ छियानवे है। अब हमें इसमें 980 में इसका भाग देना है। भाग देना तो दोस्तों आपको आता होगा क्योंकि आप पिछले क्लासों से सीखते हुए आ रहे हैं। तो इसके अंदर हम भाग देंगे तो ये भाग कितनी बार जाएगा, पूरा पूरा 5 बार जाएगा। तो यानी इसको जब 5 से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा 980 आ जाएगा। यहाँ पे अपना शेषफल क्या मिल गया 0। जहाँ पे भी शेषफल 0 मिल जाता है, जिस टाइम जो भाजक होता है वही अपना क्या होता है, एचसीएफ होता है। यानी कि इन दोनों का एचसीएफ कितना हो गया एक सौ छियानवे हो गया, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई। क्या करना है आपको, अड़तीस अड़तीस हजार दो सौ बीस है, इसके अंदर एक सौ छियानवे का भाग देना है। ये भाग पूरा पूरा एक सौ पचानवे बार चला गया, तो यानी जिसका भाग दिया था वो अपना क्या हो जाएगा, एचसीएफ हो जाएगा, ठीक है। तब इसको हम किस प्रकार लिखेंगे, सबसे पहले क्वेश्चन लिख दिया, फिर आपको ये लिखना है कि भाई कि इन दोनों में से बड़ी संख्या कौन सी है, ये है। फिर हम क्या करते हैं, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करते हैं। एल्गोरिथम के अंदर हम क्या करते हैं, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का है उसी को काम में लेते हैं। तो यहाँ पे अपना ए क्या था, ए यानी भाज्य क्या है अड़तीस हजार दो सौ बीस। ये दोस्तों मैंने आपको इंट्रोडक्शन पार्ट में बताया था कि भाज्य क्या होता है, भाजक क्या होता है, इसको हम किस प्रकार लिखते हैं, क्यों लिखते हैं, मैंने आपको वो सब कुछ इंट्रोडक्शन पार्ट में बता रखा है, ठीक है। तो अड़तीस हजार यहाँ पे अपना भाजक क्या था एक सौ छियानवे। भागफल दोस्तों में कितना मिला था, यानी भाग कितनी बार गया था एक सौ पचानवे बार, और शेषफल अपना क्या मिला था यहाँ पे जीरो। जहां पे भी शेषफल जीरो आ जाता है ना उस टाइम का भाजक अपना क्या होता है, एचसीएफ होता है। तो यानी यहाँ पे एचसीएफ कितना है आपका एक सौ छियानवे। तो अब आंसर के रूप में आपको नीचे क्या लिखना है, अतः एक सौ छियानवे व अड़तीस हजार दो सौ बीस का एच सी एफ है एक सौ छियानवे होगा। ये क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार आपको इस क्वेश्चन को करना है। होपफुली ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। इसी प्रकार हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन में मैं जो संख्याएं दे रखी है वो है आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन। इन दोनों में से बड़ी कौन सी है? आठ सौ सड़सठ है, वो बड़ी संख्या किससे? दो सौ पचपन से। तो हम क्या करेंगे, आठ सौ सड़सठ के अंदर आठ सौ सड़सठ के अंदर आपको दो सौ पचपन का भाग देना है, ठीक है। यह भाग कितनी बार जाएगा? यह भाग जाएगा तीन बार। अगर इसको हम चार से गुणा कर दें तो ये आठ सौ से ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे पचास है तो यानी ढाई सौ को अगर हम चार से गुणा करें तब भी हज़ार होता है, तो यानी चार से गुणा करने पे तो ज़्यादा हो जाएगा, तो हम तीन से गुणा करते हैं। जैसे इसको तीन से गुणा करेंगे तो ये कितना, पंद्रह, एक कैरी हुआ, पंद्रह और एक सोलह, फिर एक कैरी हुआ और ये दस, ये तीन है सॉरी, ठीक है, ये छः और ये कितना हो जाएगा सात, यानी सात सौ पैंसठ आ गया इसको तीन से गुणा करने पे। इसमें से घटा लेंगे, ये बचेगा दो, ये बचेगा जीरो, ये बचेगा एक, यानी एक सौ दो बचा है। फिर हम क्या करें, आगे भाग नहीं जा रहा है तो यानी इस भाजक के अंदर भाग देंगे, तो दो सौ पचपन के अंदर एक सौ दो का भाग देंगे। अब भाग कितनी बार जाएगा, दो बार, तो ये कितना हो जाएगा दो सौ चार। यहाँ पे शेष कितना बचा इक्यावन। आगे भाग नहीं जा रहा है तो यानी इसके अंदर हम भाग दे देंगे, जो भाजक है ना उसी के अंदर भाग देते हुए चलना आपका। यहाँ पे भाजक कितना है एक सौ दो, तो हमने क्या किया यहाँ पे शेषफल का भाग इसे भाजक के अंदर दे दिया। इस बार भाग है वो पूरा पूरा जाएगा, कितनी बार है, दो बार। शेषफल क्या मिला जीरो। जहां पे भी अपना शेषफल जीरो हो जाता है उस टाइम का भाजक ही आपका क्या होता है, एच सी एफ होता है, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, हम लैंग्वेज के रूप में लिख लेते हैं ताकि आपको किस प्रकार पूरा करके बताना है। अब हम लिखेंगे यूक्लिड विभाजन, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम से, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम में हम क्या करते हैं, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का उपयोग करते हैं, जो कि क्या होती है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, जहां पे आर है ना दोस्तों वो आपका जीरो से बड़ा या जीरो के बराबर होता है और बी से क्या होता है, छोटा होता है। ए क्या है आपका, ए क्या आपका यहाँ पे भाज्य है, तो भाज्य यहाँ पे कितना है आठ सौ सड़सठ है। भाग आपने किसका दिया था, दो सौ पचपन का दिया था, कितनी बार गया था, तीन बार। शेष कितना बचा यहाँ पे एक सौ दो बचा है। क्या आर है वो जीरो के बराबर है क्या, नहीं है, जीरो के बराबर नहीं है तो यानी आगे भाग और गया है। इस बार आपका भाज्य है वो कितना था दो सौ सॉरी यहाँ पे दो सौ पचपन है, तो इस बार जो भाज्य था वो कितना था आपका 255। भाग हमने किसका दिया था 102 का। कितनी बार गया भाग, दो बार गया। शेष यहाँ पे कितना बचा इक्यावन। क्या इक्यावन जीरो के बराबर है क्या, नहीं, तो यानी भाग और गया। आगे भाज्य कितना था 102, भाग किसका दिया इक्यावन का, कितनी बार गया दो बार। शेष कितना बचा जीरो, यानी कि आर जो शेष फल है वो क्या आ गया अपना जीरो। जहाँ पे भी आर जीरो आ जाता है वही अपना क्या होता है, जो भाजक होता है ना वही अपना क्या होता है, एचसीएफ होता है। यानी कि आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन का जो एचसीएफ होगा ना वो कितना हो जाएगा, इक्यावन हो जाएगा। तो आपको लिख देना है अतः है आठ सौ सड़सठ व दो सौ पचपन का एचसीएफ यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है इक्यावन होगा। ये क्या हो जाएगा दोस्तों, अपना पूरा आंसर हो गया। ये क्या हो गया आपका क्वेश्चन नंबर तीन। आपको इस प्रकार इसको लिखना है। फर्स्ट क्वेश्चन हो गया, आपको होपफुली ये समझ में आया होगा। अगर कुछ भी नहीं समझ में आया तो आप नीचे कमेंट है वो जरूर कर देना। चलिए बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन है, दर्शाइए कि कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक है वो छः क्यू प्लस एक या छः क्यू प्लस तीन या छः क्यू प्लस पाँच के रूप का होता है, जहां क्यू कोई क्या है, पूर्णांक है। यह हमें बताना है। तो इस क्वेश्चन के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले धनात्मक विषम पूर्णांक की बात हो रही है तो हम क्या कर लेंगे, कोई धनात्मक विषम पूर्णांक मान लेंगे। हमने क्या किया है, माना ए कोई धनात्मक विषम पूर्णांक है। हमने कुछ नहीं किया, क्वेश्चन के अंदर एक धनात्मक विषम पूर्णांक की बात की जा रही है तो हमने अपनी इच्छा से मान लिया कि वो धनात्मक विषम पूर्णांक है वो क्या है, ए है। ठीक है, हमने ये किया। क्वेश्चन के अंदर हमें दिया गया है वो किस रूप का होगा, छह क्यू प्लस ए, छह क्यू प्लस तीन, छह क्यू प्लस पाँच के रूप का होगा। दोस्तों आप यूक्लिड विभाजन प्रमेय से जानते हैं कि ए बराबर क्या होता है, बी क्यू प्लस आर होता है। तो यानी कि यहाँ पे ये क्या है, आर है, यानी शेष फल है एक तीन पाँच, क्यू की जगह क्यू है। ठीक है, बी क्या होता है आपका भाजक होता है, बी भाजक है तो यानी यहाँ पे कितना है, छह है, छह है, छह, यानी भाजक क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। ये हमें क्वेश्चन के अंदर दिया गया है, बी बराबर क्या है आपका छह। दोस्तों हम जानते हैं कि भाजक है ना इससे छोटा ही होता है, क्या होता है जो आपका शेषफल आर होता है, यानी अगर भाजक छह है ना तो शेषफल पांच तक हो सकता है, शेषफल कभी भी छह नहीं होगा। यानी कि जो आपके संभावित शेषफल यानी आर के मान है वो क्या हो जाएंगे, जीरो हो सकता है, एक हो सकता है, दो, तीन, चार, पाँच। ठीक है, अगर भाजक छह है ना इससे जो सारे कम है ना जीरो से लेकर इस तक के, ठीक है, वो क्या हो सकते हैं आपके शेषफल हो सकते हैं। तो हमने मान लिया कि आ, जो आर के संभावित मान है वो जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच हो सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक दोस्तों हमने क्वेश्चन में दिया गया है, बी यहाँ से हमने छह निकाला है, आर का मान यहाँ पे जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच ये हो सकता है आपका। अब हमें क्या करना है कि ये बताना है कि छह क्यू जो ए है ना वो धनात्मक विषम पूर्णांक है, वो इनका रूप का हो सकता है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करेंगे। तो यूक्लिड विभाजन, यूक्लिड विभाजन प्रमेय से, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का दोस्तों आपकी क्या होती है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, जहां पे आर क्या होता है जीरो से बड़ा या जीरो के बराबर, और बी से आपका क्या होता है आर छोटा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, आर के मान कितने हो सकते हैं, जीरो भी हो सकता है, एक भी हो सकता है, दो तीन चार पांच तक हो सकते हैं, यानी कि अलग आर आर के मान यहाँ पे हमें लिखना है। तो सबसे पहले हम मान लेंगे केस फर्स्ट। केस फर्स्ट क्या हो सकता है, जब आर का मान, जब आर बराबर जीरो हो तो ए की जगह ए हो जाएगा, बी अपना यहाँ पे कितना है छह, क्यू की जगह क्यू, आर बराबर क्या होगा यहाँ पे जीरो हो जाएगा, तो यानी ए बराबर क्या हो गया छह क्यू। सेकंड केस हम क्या ले लेंगे, केस सेकंड जब आर बराबर एक हो तो यानी क्या हो जाएगा ए बराबर छह क्यू प्लस एक, ठीक है। इसी प्रकार हम क्या करेंगे, केस नंबर तीन, आपको ये सारे आर के मान है ना वो बारी बारी से लेना है। जब आर का मान क्या हो दो हो, आर का मान दो होगा तो ए बराबर छह क्यू प्लस आर की जगह दो हो जाएगा। इसी प्रकार हम आगे चलते जाएंगे। अब हम क्या करेंगे, केस नंबर यहाँ पे हमने तीन ले लिया तो ये केस नंबर आपका चार हो जाएगा। जब आर का मान क्या होगा आपका तीन, जैसे आर का मान तीन होगा तो ए बराबर छह क्यू प्लस तीन हो जाएगा। केस नंबर यहाँ पे पांच हो जाएगा। जब आर बराबर क्या हो चार हो तो ए बराबर क्या हो जाएगा छह क्यू प्लस चार। हमने दोस्तों कुछ नहीं किया है, ये यूक्लिड विभाजन प्रमेय का है। इसके अंदर हम क्या करें, ए का मान हमें बी का दिया गया और आर का दिया गया, आर के मान ये है तो हम बारी बारी से ये लिख रहे हैं, बी का मान छह है तो हमने छह लिख दिया, ठीक है। अब आपका लास्ट केस क्या है, जब आर का मान क्या हो सकता है पांच हो सकता है, तो ए बराबर छह क्यू प्लस पांच, ठीक है। मान लेते हैं दोस्तों ये आपकी समीकरण एक है, ये समीकरण दो है, ये तीन है और ये आपकी समीकरण चार हो गई, ये समीकरण क्या है पांच है और ये क्या हो गया आपकी समीकरण छह हो गई। समीकरण एक के अंदर में क्या मिला है, ए बराबर छह क्यू मिला है, तो यानी क्यू का गुणा किससे हो रहा है, छह से हो रहा है। तो हम जानते हैं कि सम संख्या का गुणा किसी भी संख्या से करते हैं तो क्या आता है, सम आता है। छह क्या है आपकी एक सम संख्या है। अगर हम छह का गुणा एक से करते हैं तो भी एक सम संख्या छह आएगी, अगर छह का गुणा दो से करते हैं तब भी एक सम संख्या बारह आएगी। यानी छह का गुणा किसी से भी करें आप तब हमें क्या मिलेगा, सम संख्या मिलेगी। तो यानी कि ये मान है ना वो क्या है आपका एक सम है।
ठीक है। सेकंड दोस्तों आप जान गए कि छह क्यू प्लस ये छह क्यू है वो तो क्या एक सम संख्या है। सम संख्या के अंदर आप एक विषम संख्या जोड़ेंगे तो मान क्या आएगा आपका, विषम आएगा। तो यानी कि ये मान है वो क्या हो जाएगा, विषम हो जाएगा। ठीक है। छह क्यू प्लस दो यानी कि अगर आप सम संख्या के अंदर सम संख्या जोड़ेंगे तब मान क्या आएगा, सम ही आएगा। ठीक है। अगर आप सम संख्या के अंदर विषम संख्या जोड़ेंगे तब आपको क्या मिलेगा, विषम ही मिलेगा। ठीक है, तो यह मान आपका क्या हो जाएगा, विषम हो जाएगा। छह क्यू प्लस चार सम संख्या के अंदर सम संख्या जोड़ेंगे तो मान हमें क्या मिलेगा, सम मिलेगा। और सम संख्या के अंदर अगर आप विषम संख्या जोड़ेंगे तो हमें मान क्या मिलेगा, विषम मिलेगा। ठीक है, यानी दोस्तों क्यों जो इक्वेशन आपकी फर्स्ट है, ठीक है, इसी प्रकार ये आपकी तीन है और ये पांच है, इनमें तो हमें मान क्या मिल रहा है, सम मिल रहा है। लेकिन छह क्यू प्लस एक क्या है, विषम है, छह क्यू प्लस तीन भी क्या है, विषम है, और छह क्यू प्लस पाँच भी क्या है, विषम है। यही तो हमसे पूछा गया था कि दर्शाइए कोई भी जो ए धनात्मक विषम पूर्णांक है ना वो किन के रूप का होता है, छह क्यू प्लस एक, छह क्यू प्लस तीन और छह क्यू प्लस पाँच के रूप का होता है। तो समीकरण दो, तो समीकरण दो फिर आपकी चार व छह से, छह से स्पष्ट हो गया ना दोस्तों कि कोई भी कि कोई भी धनात्मक कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक विषम पूर्णांक छह क्यू प्लस एक, छह क्यू प्लस तीन और छह क्यू प्लस पाँच के रूप का होता है। ये तो दोस्तों हमसे पूछा गया था कि हमें दर्शाना था कि कोई धनात्मक विषम पूर्णांक है वो छह क्यू प्लस एक, छह क्यू प्लस तीन और छह क्यू प्लस पाँच के रूप का होता है। वही हमने यहाँ पे बता दिया कि धनात्मक पूर्णांक है वो इनके रूप का होता है। ठीक है, आगे दोस्तों इससे संबंधित और भी क्वेश्चन है वो हम और सोल्व करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन है, किसी परेड में 616 सदस्य वाली एक सेना यानी आर्मी की टुकड़ी है, इनको 32 सदस्य वाले एक आर्मी बैंड के पीछे मार्च करवाना है। यानी कि एक 32 सदस्यों का आर्मी का बैंड है, उसके पीछे हमें है वो 616 सदस्य वाली जो आर्मी है उनको चलाना है। तो दोनों समूह को समान संख्या वाले स्तंभों में मार्च करवाना है। तो उन स्तंभों की अधिकतम संख्या क्या है जिनमें वे मार्च कर सकते हैं। अधिकतम संख्या की बात की जा रही है तो दोस्तों कभी भी अधिकतम संख्या का इस प्रकार जिक्र हो, दो संख्या देखे तो आपको तुरंत समझ जाना है कि यहाँ पे क्या करना है, एच सी एफ निकालना है। एच सी एफ यानी आपको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर महत्तम समापवर्त्य का मान यहाँ पे निकालना होता है। तब हमें क्या करना है, 616 और 32 का हमें क्या करना है, एच सी एफ निकालना है। तो इन दोनों में से बड़ी संख्या कौन सी है, 616 बड़ी संख्या किससे, 32 से। इनका एच सी एफ निकालने के लिए हम क्या करेंगे, 616 के अंदर 32 का भाग देंगे।
बड़ी संख्या के अंदर छोटी संख्या का भाग देना है तो बत्तीस का भाग कितनी बार जाएगा, एक बार जाएगा इकसठ में। फिर यहाँ पे शेष कितना बच गया, नौ और दो, ठीक है। ये संख्या छोटी है, यानी आगे वाली संख्या उतार लेंगे तो ये कितना हो गया, दो सौ छियानवे हो गया। दो सौ छियानवे में दोस्तों इसमें भाग यहाँ पे कितने बार जाएगा, नौ बार, यानी अगर बत्तीस को नौ से गुणा करें तो ये अट्ठारह कैरी हो गया एक, सत्ताईस एक अट्ठाईस, यानी दो सौ अट्ठासी मिलेगा। दो सौ छियानवे से दो सौ अट्ठासी को घटाएंगे तो कितना आ गया, आठ। आगे कोई संख्या नहीं है तो यानी हम आगे इसके कुछ नहीं लिख सकते और बत्तीस का भाग भी यहाँ पे नहीं जा रहा है, तो हम क्या करेंगे, अब इसका भाग बत्तीस के अंदर दे देंगे। अब बत्तीस के अंदर आठ का भाग कितनी बार जाएगा, चार बार चला जाएगा, तो यानी शेषफल कितना मिल गया हमें, जीरो। जहाँ पे भी आपका शेषफल जीरो आ जाता है वही आपका क्या होता है, एच सी एफ, यानी महत्तम समापवर्त्य हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हो गया। तो यानी यहाँ पे एच सी एफ कितना आ गया, आठ आ गया। ये हमें पता चल गया कि एच सी एफ तो कितना आएगा, आठ आएगा। तो इसको हम किस प्रकार लिखेंगे, यूक्लिड विभाजन, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से। और यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के अंदर हम क्या करते हैं, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का उपयोग करते हैं, जो कि क्या होता है, ये मैंने आपको बार बार एकदम रटा रखा है, ठीक है ना। सबसे पहले हम यहाँ पे देखना है ए यानी भाज्य क्या था अपना, दो सौ सोलह, छह सौ सोलह था, ठीक है। भाग किसका दिया हमने, बत्तीस का। कितनी बार गया, उन्नीस बार। शेष कितना मिला था हमें, आठ, ठीक है। फिर हमने क्या किया, क्या है, शेषफल जीरो के बराबर है, नहीं है, शेषफल जीरो के बराबर नहीं है, तो यानी भाग और गए आगे। फिर भाज्य क्या था, बत्तीस, भाग किसका दिया, आठ का। कितनी बार गया, चार बार। शेष क्या मिल गया, जीरो। जहाँ पे भी हमें शेषफल जीरो मिले उस टाइम का जो भाजक होता है ना, वही अपना क्या होता है, एच सी एफ होता है। तो यानी यहाँ पे एच सी एफ क्या हो गया, आठ हो गया। तो हमें क्या करना था, दो छः सौ सोलह और बत्तीस का एच सी एफ निकालना था, जो कि कितना आ गया, आठ आ गया। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि जो हमें बत्तीस से जो सदस्यों की आर्मी का जो बैंड है उसके पीछे सोलह जो छह सौ सोलह सदस्य है इनको हमें चलाना है, तो उनकी जो स्तंभों की संख्या है वो कितनी हो सकती है, अधिकतम संख्या आठ हो सकती है, जो कि हमसे पूछा गया था। हमसे ये पूछा गया था कि स्तंभों की अधिकतम संख्या कितनी होगी, तो वो कितना हो जाएगा, आठ। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, आठ। ये आपका क्वेश्चन नंबर तीन हो गया। क्वेश्चन नंबर चार है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि कोई भी धनात्मक पूर्णांक है उसका वर्ग किसी पूर्णांक m के लिए तीन एम या तीन तीन एम प्लस ए का रूप का होता है। यहाँ पे हमें संकेत दिया गया है कि मान लीजिए कोई भी x है वो धनात्मक पूर्णांक आप कुछ भी मान सकते हैं यहाँ पे, तब तीन क्यू तीन क्यू प्लस एक या तीन क्यू प्लस दो के रूप में लिखा जा सकता है। प्रत्येक का हमें वर्ग करना है और दर्शाना है कि जो वर्ग है वो तीन एम या तीन एम प्लस एक के रूप में लिखा जा सकता है, ठीक है। तो दोस्तों यूक्लिड विभाजन परिमेय का हम जानते हैं क्या होता है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, ठीक है। यहाँ पे हमें क्या दिया गया है, तीन एम प्लस एक, तीन एम प्लस एक दिया गया और तीन एम दिया गया है। तो यानी बी की जगह हमें कितना दिया गया है, तीन दिया गया है। यहाँ पे भी तीन दिया गया है, यहाँ पे आर शून्य है, यहाँ पे आर क्या है आपका एक दिया गया। इनके रूप में हमें दर्शाना है कि ये इसी के रूप का होगा। तो सबसे पहले यहाँ से हम बी का मान निकालेंगे। तो बी का मान हमें कितना दिया गया है, तीन दिया गया। अगर बी का मान तीन है तो हम जानते हैं कि आर के जो संभावित मान होंगे यानी इससे कम होंगे, तो यानी कि जीरो हो सकता है, एक हो सकता है और दो हो सकता है। अब आगे हमें क्या करना है, यूक्लिड विभाजन परिमेयिका का उपयोग करना है। यूक्लिड विभाजन परिमेयिका से, जो कि क्या होता है, a बराबर बी क्यू प्लस आर, जहां पे ये आपका आर है वो जीरो से बड़ा होता है और बी से छोटा होता है। अब आर के मान हमें क्या दिया गया, एक जीरो दिया गया, एक दो, एक और एक दिया गया, ठीक है, तीन मान दिए गए। तो बारी बारी से हम क्या करेंगे, तीनों मान रख लेंगे। तो केस फर्स्ट आपका क्या हो जाएगा, जब आर बराबर जीरो हो तो यानी ए बराबर बी का मान कितना है दोस्तों, तीन है, क्यू और आर का मान आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे जीरो हो जाएगा, तो हमने जीरो लिख दिया। तो ए बराबर आपका मान क्या हो जाएगा, तीन क्यू हो जाएगा। अब हमें क्या बोला गया, हमें इसका वर्ग भी करना है, ठीक है। इसका वर्ग करेंगे तो यानी दोनों तरफ है, दोनों तरफ वर्ग करने पे, दोनों तरफ वर्ग करने पे तो ए का वर्ग तो एक हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा, और तीन का नौ और क्यू का क्यू स्क्वायर हो जाएगा। तो नौ क्यू स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, तीन गुणा तीन क्यू स्क्वायर भी लिख सकते हैं ना। अब हम क्या करेंगे, तीन क्यू स्क्वायर को हम क्या कर लेंगे, एम मान लेंगे, ठीक है। माना तीन क्यू स्क्वायर बराबर क्या है, एम है। इसकी जगह एम हो जाएगा तो यानी ए स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, तीन गुणा एम, ठीक है। ये तो आपकी क्या हो जाएगी, इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगी। इसी प्रकार आपको क्या करना है, आगे निकालना है। किस प्रकार, के सेकंड, जब आपका आर का मान हमें कितना दिया जाए, एक दिया हो, ठीक है। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेय का उपयोग करेंगे, ए बराबर है बी, बी के जगह आपका कितना है तीन क्यू, आर का मान एक है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, दोनों तरफ वर्ग करना है। दोनों तरफ वर्ग करेंगे तो ये क्या हो जाएगा एक, ये क्या हो जाएगा तीन क्यू प्लस एक की स्क्वायर। अब हम जानते हैं कि ए प्लस जो बी है उसकी होल स्क्वायर होती है, उसको क्या लिख सकते हैं, A square plus B square plus two A B, ठीक। ये फॉर्मूला आपने पढ़ रखा है, बेसिक सा फॉर्मूला है। तो ये क्या हो जाएगा ए स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पे ए की जगह कितना है तीन क्यू है, यानी तीन क्यू की स्क्वायर नौ क्यू स्क्वायर हो जाएगा, ठीक, प्लस बी स्क्वायर यानी एक की स्क्वायर एक हो जाएगा, दो का गुणा करना है किससे, तीन क्यू प्लस एक, तो यानी ये क्या हो जाएगा नौ क्यू स्क्वायर छः क्यू प्लस एक। क्यू क्यू के जो मान है दोस्तों मैंने एक साइड लिख लिया, इन दोनों में से हम क्या कॉमन ले सकते हैं तीन, तो ये क्या हो जाएगा तीन क्यू स्क्वायर प्लस यहाँ पे दो क्यू, ये क्या हो जाएगा प्लस एक। यहाँ पे अब क्या करेंगे, माना इस पूरी वैल्यू को हम एम मान लेंगे, यानी तीन क्यू प्लस दो क्यू बराबर क्या है आपका एम है, तो यानी कि ये क्या हो जाएगा ए स्क्वायर बराबर तीन एम प्लस ए हो जाएगा। ये आपकी क्या होगी इक्वेशन सेकंड हो गई। इसी प्रकार जो आपका केस नंबर तीन बनेगा, अब हमें आर का मान कितना लेना है, दो लेना है, तो ए बराबर ये बी की जगह तीन था प्लस दो, दोनों तरफ हम वर्ग करेंगे तो यानी ए की स्क्वायर तीन क्यू प्लस दो की स्क्वायर, ठीक है। तो दोस्तों ये मान है मैं आगे लिख रहा हूँ क्योंकि स्पेस नहीं है नीचे आपको दिखाई नहीं देगा, तो इसकी स्क्वायर करेंगे तो ये नौ की स्क्वायर प्लस चार प्लस दो गुणा तीन क्यू गुणा दो, यानी एक दो, तो ये हो गया तीन क्यू, ए का मान हो गया और ये दो है वो क्या हो जाएगा बी हो जाएगा। इन दोनों को हम क्या करेंगे नौ क्यू प्लस, ठीक है, इनका मान रखेंगे तो ये कितना हो जाएगा बारह क्यू और ये क्या आपका प्लस का चार है। प्लस के चार के मान को हम क्या लिख सकते हैं तीन प्लस एक भी लिख सकते हैं ना, तो ये हमने तीन प्लस ए लिख दिया। इनमें से हम क्या करेंगे तीन क्यू को कॉमन ले लेंगे, तो यानी यहाँ से हम तीन क्यू कॉमन लेंगे तो ए स्क्वायर बराबर तीन हमने बाहर ले लिया, तो यानी ये क्या बचेगा तीन क्यू स्क्वायर प्लस चार क्यू प्लस एक प्लस एक। इस पूरे मान को हम क्या मान लेंगे एम मान लेंगे, ठीक है। माना कि तीन क्यू प्लस चार क्यू प्लस एक क्या है एम के बराबर है, तो ए स्क्वायर आपका कितना आ जाएगा तीन एम प्लस एक। ये आपकी क्या हो जाएगी इक्वेशन नंबर तीन हो जाएगी। ये तो दोस्तों हमसे बोला गया था, ये मान है ना ये अलग है, ठीक है, ये तो दोस्तों हमने बोला गया था कि कोई धनात्मक पूर्णांक ए है तो इसे हम किस प्रकार लिख सकते हैं, तीन एम प्लस तीन एम प्लस एक के रूप में लिख सकते हैं। तो आप देख लीजिए समीकरण एक से हमें क्या मिला है, तीन एम मिला है। समीकरण दो से हमें क्या मिला है, तीन एम प्लस एक के रूप में, और समीकरण दो तीन से हमें क्या मिला है, ए स्क्वायर कितना मिला है, तीन एम प्लस एक के रूप में मिला है। तो ये हमसे बोला गया था। तो ये अपना क्वेश्चन नंबर चार हो गया। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का घन है वो नौ एम, नौ एम प्लस एक या नौ एम प्लस आठ के रूप का होता है। पिछले क्वेश्चन में तो दोस्तों हमने स्क्वायर यानी वर्ग किया था। इस क्वेश्चन के अंदर हमें क्या करना है, क्यूब यानी घन करना है। हमें क्या दिया गया, किस रूप का होना चाहिए, नौ एम, नौ एम प्लस एक, नौ एम प्लस आठ के रूप का होना चाहिए। पिछले क्वेश्चन में दोस्तों हमें यहाँ पे बी का जो मान दिया गया था वही हमने ले लिया था। यहाँ पे अपने बी का मान कितना दिया गया है, नौ दिया गया है। इस क्वेश्चन के अंदर हम बी का मान है वो नौ नहीं लेंगे, क्योंकि अगर बी का मान हम नौ ले लेंगे तो आठ मान है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, क्यूब करने के लिए। तो ये नौ है वो किससे डिवाइड होता है, तीन से डिवाइड होता है। तो हम बी का मान कितना ले लेंगे, तीन ले लेंगे, और ये तीन का गुणज भी हो गया, तो यानी हम बी का मान कितना लेंगे यहाँ पे, तीन लेंगे। अगर बी का मान आप तीन ले रहे हैं तो आर बराबर जो संभावित मान क्या हो जाएगा, एक, दो, जीरो, एक और दो हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का उपयोग करेंगे। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, ठीक। तो हमें क्या करना है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका क्या होती है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, और जो आर है वो जीरो से बड़ा या बराबर बी से छोटा होता है, ठीक है। तो केस फर्स्ट क्या है आपका, आर इक्वल टू जब जीरो हो तो यानी ए बराबर बी की जगह तीन है, क्यू आर जीरो, ए बराबर क्या हो जाएगा, तीन क्यू। अब क्वेश्चन में हमें क्या करना है, इनका घन करना है, तो यानी दोनों तरफ दोनों तरफ घन करने पे, घन यानी हमें क्या करना है, क्यूब करना है। तो ए की क्यूब ए हो जाएगी और तीन की क्यूब क्या हो जाएगा, सत्ताईस, यानी तीन का गुणा तीन से करेंगे, तीन बार करेंगे तो सत्ताईस क्यू की क्यूब, ठीक है। अब इसको हमें किस रूप में लिखना है, नौ एम के रूप में लिखना है, तो यानी कि यहाँ से हम नौ है वो कॉमन ले लेंगे तो अंदर कितना बचेगा, तीन क्यू की क्यूब बच गया। अब हम मान लेंगे तीन क्यू की जो क्यूब है इसको हम क्या मान लेते हैं, एम मान लेते हैं। माना तीन क्यू की जो क्यूब है बराबर क्या हो जाएगा आपका एम हो जाएगा। तो यानी ए क्यूब बराबर जो मान आ जाएगा वो कितना आ जाएगा नौ एम। ये आपकी क्या हो जाएगी समीकरण फर्स्ट या इक्वेशन फर्स्ट आप इसको बोल सकते हैं। फिर बात करते हैं हम सेकंड केस की। सेकंड केस में हम आर का मान कितना लेना है, एक लेना है। तो यूक्लिड विभाजन परिमिका से ए बराबर तीन क्यूब प्लस एक, दोनों तरफ हम क्यूब करेंगे तो यानी इसकी क्यूब ए क्यूब और तीन क्यूब प्लस एक की क्यूब। अब ये यहाँ पे किसका फॉर्मूला लागू होगा, ए प्लस बी की क्यूब या एक्स प्लस वाई की क्यूब। इसका फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस बी की क्यूब को हम क्या लिख सकते हैं, तीन की क्यूब ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब प्लस तीन ए बी प्लस तीन ए बी स्क्वायर। ठीक है, चलिए मान रख लेते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, ए की क्यूब, ए कितना है तीन क्यूब, तो ये क्या हो जाएगा सत्ताईस क्यू की क्यूब। ठीक है, फिर ए की क्यूब ए की होती है तीन गुणा एक की स्क्वायर यानी नौ क्यू स्क्वायर गुणा बी है, प्लस का सिंबल हमने प्लस लगा दिया तीन, फिर क्या है ए की जगह कितना है तीन क्यू और बी की स्क्वायर करनी है जो कि क्या हो जाएगी ए की हो जाएगी। तो ये मान कितना बचेगा सत्ताईस क्यू की क्यूब, ठीक है, प्लस एक, ये कितना हो जाएगा सत्ताईस, ये क्या है सत्ताईस क्यू स्क्वायर प्लस तीन का गुणा तीन से करेंगे तो नौ, ये हो जाएगा आपका नौ क्यू। ठीक, अब हम क्या करेंगे, इसमें से क्या कॉमन ले कि ये मान है वो अपना नौ एम प्लस एक के रूप में बचेगा। तो यानी इसको हम और किस प्रकार लिख सकते हैं, मैं साइड में यहाँ पे लिख रहा हूँ ताकि क्वेश्चन आपको दिख जाए। इस वैल्यू को हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं, सत्ताईस ये किसके बराबर है, एक क्यूब के बराबर है, सत्ताईस क्यू की क्यूब प्लस है सत्ताईस क्यू स्क्वायर है प्लस नौ क्यू प्लस एक है। ठीक है, इनमें सब में से हम क्या कर लेंगे, नौ को बाहर ले लेंगे, तो नौ को बाहर लेंगे तो ये क्या हो जाएगा तीन क्यू की क्यूब प्लस तीन क्यू स्क्वायर प्लस क्यू, और इस साइड आपका मान क्या है एक है। ठीक है, अब इन सबको हम क्या मान लेंगे, एम मान लेंगे। माना हमने मान लिया तीन क्यू की क्यूब है प्लस तीन क्यू स्क्वायर प्लस क्यू बराबर क्या है आपका एम है। इसको एम लिखेंगे तो एक की क्यूब बराबर क्या हो जाएगा नौ एम प्लस एक। ये आपकी क्या हो गई इक्वेशन सेकंड हो गई। अब हम क्या करेंगे, केस नंबर तीन क्या है आपके पास है, जब आर का मान क्या हो, आर का मान दो हो, तो रख दीजिए आर का मान दो, तो ए बराबर तीन क्यू प्लस दो। दोनों तरफ अब हमें क्या करना है, वर्ग करना है। जैसे हम क्यूब करना है वर्ग नहीं, तो तीन क्यू प्लस दो की हमें क्या करनी है, क्यूब करनी है। ठीक है, यही फॉर्मूला हम यहाँ पे यूज लेंगे। सबसे पहले हमें क्या करेंगे, एक की क्यूब करेंगे तो ये कितना हो जाएगा सत्ताईस क्यू की क्यूब प्लस बी की क्यूब कितना हो गया आठ हो गया, प्लस तीन गुणा ए की स्क्वायर यानी नौ क्यू स्क्वायर गुणा बी कितना है दो प्लस तीन ए की जगह कितना है तीन क्यू बी स्क्वायर यानी चार, ठीक। तो ये आपका कितना हो जाएगा सत्ताईस क्यू की क्यूब प्लस ये क्यू की जो वैल्यू हम एक साइड लिख देंगे, तीन का गुणा छः से होगा, तीन का गुणा दो से छः, छः का गुणा नौ से तो ये चौपन, और आगे क्या क्यू स्क्वायर प्लस तीन का गुणा तीन से नौ, नौ का गुणा चार से छत्तीस, ये क्या हो जाएगा छत्तीस क्यू, और यहाँ पे प्लस क्या था आठ था। अब हमें क्या करना है, नौ क्यू प्लस आठ के रूप में इसमें लिखना है, तो यानी एक तो आठ रहना चाहिए, आठ तो ये हो गया। इस वैल्यू को हमें क्या बनाना है, नौ क्यू बनाना है। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, नौ है वो कॉमन ले लेंगे, नौ कॉमन ले लिया तो ये बचेगा तीन क्यू की क्यूब प्लस इसमें से नौ गया, ये बचेगा आपका छः क्यू स्क्वायर प्लस चार क्यू, और ये क्या दिया गया प्लस में आठ। अब हम क्या करेंगे, इस पूरे वैल्यू को हम एम मान लेंगे, माना माना तीन क्यू की क्यूब प्लस छः क्यू स्क्वायर प्लस चार क्यू बराबर क्या है आपका एम है। तो इसकी जगह एम रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा नौ एम प्लस आठ बराबर आपकी इक्वेशन हमने मान ली तीन। तब दोस्तों समीकरण एक दी गई है, समीकरण दो दी गई है, समीकरण तीन दी गई है। इन तीनों मानों से स्पष्ट हो गया कि अगर एक कोई धनात्मक पूर्णांक है, ठीक है, और इसका अगर हम क्यूब करते हैं तो ये अपना मान कितना मिलेगा तीन एम, तीन एम प्लस एक, नौ एम और नौ एम प्लस आठ के रूप में हमें मान है वो प्राप्त होना है। ये हमें क्या करना था, क्यूब करके बताना था। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर पाँच हो गया। इस प्रकार जो आपकी पूरी प्रश्नावली है ना एक पॉइंट एक वो कंप्लीट हो गई। अगर किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट है तो आप हमें नीचे कमेंट है वो जरूर कर देना। मैंने कोशिश की है कि आपको पूरा कंप्लीट अच्छे से समझा पाऊँ, ठीक है। अगर क्लास पसंद आई है तो लाइक और शेयर आप इसे जरूर कर देना। चैनल पे अगर आप पहली बार पधारे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। फिर मुलाकात होगी इसी प्रकार एक और बेहतरीन क्लास के साथ। तब तक आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, देखते रहना जॉब विद पीडी। जय हिंद, जय भारत।